आज की इस वीडियो में हम बताने वाले हैं कि जब आप टिक टुक चलाते हैं तो वहाँ पर आपको एक Suggest to your account to others का option मिलता है और यह option रहता क्या है और इसके क्या क्या benefit है तो आज की इस वीडियो में यही बताने वाले हैं तो इस वीडियो को देखते रहे हैं तो नमस्कार दोस्तों कोई की इंडिया चैनल में आपका स्वागत है तो चलिए शुरू करते हैं तो आपको बता देखी जब आप टिक टुक चलाते हैं तो कुछ इस तरह के इंटरफेस आपको देखने को मिलता है उसके बाद यहां पर आपको corner में एक person का icon दिया गया है उसके नीचे मी लिखा हुआ इस पर क्लिक करना है इस पर क्लिक करने के बाद आपको ऊपर में corner में तो others का option दिया गया है और इसको enable करने से यानि कि इसको turn on करने से यही benefit होता है कि जब जो लोग जिस चीस के वीडियो देखने में interested रहते हैं उस चीस से related उनको हाँ पर video suggest किया जाता है और जादे से जादे लोग को उस video हाँ पर दिखाया जाता है अगर आप इसको enable रखते हैं तो जो भी लोग आप comedy का video बनाते हैं तो उनको जो भी लोग comedy से related video देखते हैं तो उनको वहाँ पर suggest करेगा तो उससे आपको video पर view और likes बहुत जादे मातरा में आने लगते हैं और तो यहाँ पर आपका follower भी बहुत तेजी से बढ़ता है अगर आप इसको यहाँ से इस पर click करके इसको बंद कर दीजेगा तो यहाँ पर किसी को यह video आपका suggest नहीं करेगा तो कोई video नहीं देख पाएंगे तो यहाँ पर आपका video पर view भी नहीं आएगा साथ में like और followers भी आपको tik-tok पे नहीं मिलेंगे तो अधिकतर लोग इसको enable करके ही रखते हैं क्योंकि enable करने में benefit है तो अगर आपको यह video पसंद आया हो तो इस video को like, comment, share करें अगर आप इस channel को अभी तक subscribe नहीं किये हैं तो नीचे दिये गए red color के subscribe बटन दबा के channel को subscribe कर ले क्योंकि जो भ verification पर आप्त होगा तो अफ़रना वीडियो को देख पाएंगे धन्यबाद